Welcome back one second to our new video, इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स केने जारे मीवी के तरफ से आने वाला डूपोर्ड E-NC-A550 इस वीडियो में हम लोग करेंगे इस बॉक्स को अनबॉक्स और देखेंगे क्या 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 इसके की फीचर्स मेंशन किये गए हैं उसके बाद करेंगे इसे हम लोगा अनबॉक्स और देखेंगे क्या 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 आम लोगको बॉक्स कांटेट देखने को मिल जाता है तो यहां पे बेसिक से सारे features mention किये गए हैं, जो कि हर एक MiWi के product पे measure किये जाते हैं, यहां पे हम लोगो HD stereo sounds और quad mic setup देखने को मिलता है, जिसमें कि हम लोगो ENC देखने को मिलता है, जो कोई better calling के लिए है, तो आगे हम लोग इस सारे features के बारे में बात भी किये हैं, तो आप इस वीडियो को full देखिए, तकि आपका हर एक confusion दूर हो पाए, जैसे कि यहां पे और भी features हैं, जैसे कि one touch play pause, answer call, इसमें बहुत सारा हम लोगो touch का option देखने को मिलता है, तो उसके बारे में भी discuss किया गया है, और यहां पे हम लोगो यह sweet proof देखने को मिलता है, जिसमें कि हम लोगो IPX4 की rating देखने को मिलती है, जो कि काफी सही है, और यहा तो हम लोगों ने कर लिया, आपने box, का और देख ले थे, क्या-क्या box content देखने को मिल जाता है, तो हम लोगों यहां पे मिल जाते है कुछ paper works, जो कि यह पहला paper works है, Y&T से related, तो यहां पे आप लोगो को कैसे Y&T को register करना है, तो यहां पे देखने को मिल जाता है, तो आप box के अंदर एक और बॉक्स था, जिसमें कि हम लोगो कुछ accessories देखने को मिल जाएगी, जैसे कि यहां पे हम लोगो charging cable, तो बाहर निकाल के देख लेती है, तो यह हम लोगो type C charging cable, और यह हम लोगो कुछ silicon gel tips, तो चलिए हम लोग इसे रखते हैं side में, और यह रहा हम लोग का main product, इसे हम लोग बाहर निकालती है, तो यह रहा हम लोग का main product हो चलिए, इसके हम लोग looks and design and build quality के बार में बात करती है, तो हम लोग बात करते हैं, तो इसका looks and design आप लोग देख सकते हैं, काफी जबदस इसका look देखने को मिल जाता है, यह बहुत ही ज़्यादा glossy देखने को मिल रहा है, और इसमें आप यह नहीं समझे कि एक ही color variant देखने को मिलता है, इसमें हम लोग बहुत बहुत different color variant देखने को मिलता है, जो कि आपके skin पर दिख रहे होंगे, आपके skin पर दिख रहे होंगे, आप चाहे तो कोई भी एक purchase कर सकते हैं, अगर आप इसका latest price देखना या किसे purchase करना चाहते हैं, तो आपको link description और pin comment में मिल जागा, जाकि आप लोग वहाँ से जरूर check out कर लें, इसका latest price जो भी वहाँ पर deals available होंगे, आप लोग को वहाँ पर मिल जाएंगे, तो यहाँ पर looks की बहुत ही जबरदस्त है, यहाँ पर हम लोग को मीवी की branding देखने एक बार और उर मैं आप लोग को यहाँ पर दिखाता हूँ, तो देख सकते हैं, कुछ इस तरह से यहाँ पर LED बिलिंक कर रहा है, अंदर की सारे हम लोग यहाँ दो earbuds देखने को मिल जाते हैं, बाहर निकालते हैं, तो जासा कि आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरह का य यह हमनों को microphone hole देखने को मिलता है नीचे के तरफ एक और हमनों को microphone देखने को मिल जाता है और यहाँ पे हमनों को magnetic charging strip देखने को मिल जाता है इसका design कुछ इस तरह के मिलता है जो कि काफी comfort प्रोवाइड करता है तो यहाँ पे हमनों को silicon gel tips भी देखने को मिलता है तो देख सकते हैं यहाँ पे हम लोगों को left mention किया गया है तो कुछ इस तरह का हम लोगों को earbuds यहाँ पे मिलता है तो looks wise बात करें तो बहुत ही जबरदस्त यह look provide करता है तो चलिए अब हम लोग चलते हैं इसके build quality की बात करें बात करें तो यह हम लोगों को प्लास्टिक बियुल्ड है और यहाँ पी इसकी quality बहुत ही जबरदस्त है ऐसा कहीं पे भी फील नहीं होता है कि यह cheap quality से बनाया गया है यह बहुत ही अच्छे quality से बनाया गया है इसकी quality बहुत ही जबरदस्त है तो इसके build से मुझे कोई भी प्राब्लम नहीं है इसके build बहुत ही जबरदस्त यहाँ पे हम लोगों मिलता है तो चलिए हम लोग इसके Specifications के बारे में बात करेंगे, तो हम लोग बात करेंगे onlar की स्टाट करते हैं Sound Specifications तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके Audio Specifications के बारे में बात करते हैं और यहाँ पे हम लोग को इसकी frequency की बारे में बात के तो 20Hz to 20kHz का frequency देखने को मिलता है। और इसमें हमको सबसे important बात की noise cancellation देखने को मिलता है, वो भी ENC, यहाँ पे हम लोग को ENC noise cancellation प्रवाइड किया गया है। और यह ENC और PNC में बहुत ज़्यादा difference देखने को मिलता है, तो इसमें क्या difference है मैं आप लोग को बता देता हूँ, PNC होता है physical noise cancellation, इसमें यह होता है कि यह अपने physical appearance से, अपने physical look से जितना भी noise को block करता है आपके कानों में वो होता है PNC, और यहाँ पे हम लोग को मिलता ह तो यह ही फाइदा होता है, ENC noise cancellation को यहाँ पे बहुत ही अच्छा माना जाता है compare to PNC, तो चलिए हम लोग आगे बरते हैं इसके mic specifications के बारे में, तो इसमें हम लोग को mic specifications बहुत ही अच्छा दिया गया है, इसमें हम लोग को quad mic setup मिलता है, जो कि बहुत ही जबरदस्त है, इस इसमें भी हम लोग को ENC देखने को मिलता है quad mic setup मतलब कि इसमें हम लोग को 4 mic यूज किया जाता है अपने noise को filter करने के लिए, तो कितना अच्छा यह quality प्रवाइट करेगा आप समझी सकते हैं, तो इसमें हम लोग को बहुत ही जबरदस्त calling experience मिल जाएगा, तो चलिए हम एक bud में 40 mAh है, और दूसरे bud में भी 40 mAh बैटरी देखने को मिलता है, और बात करें इसके play time की, तो play time हम लोग को 50 hour का मिलता है यहाँ पे, और bud charging time यहाँ पे 1 hour मिल जाता है, तो आप लोग को यहाँ पे capsule charging time भी 1 hour मिलता है, और यह रही बात इसके play time की, तो यहाँ पे 50 hour तो इसमें हम लोग को 100% guarantee है कि 50 hour का play time देखने को मिल जाएगा, तो आगे बात करें इसके Bluetooth connectivity की बारे में, तो हम लोग को इसमें Bluetooth connectivity 5.1 मिल जाता है, और इसका operating range हम लोग को 10 meter मिलता है, जो की काफी सही है, और रही बात इसके latency की, तो इसमें बहुत ही कम latency मिलता है, जो की बहुत ही काफी सही, या अगर आप लोग gamer है, तो इससी बहुत ही decent सा gaming कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरीकी से, तो हम लोग बात करें इसके physical specifications की, तो इसमें हम लोग को IPX4 की rating देखने को मिलती है, और इसकी weight की बात करें तो 145 grams देखने को मिलता है, जो की काफी decent सा है, तो यह food ची है, पीछे की की, तो छॅन छूर्ण लोग को內, इसके sound and mic quality के बारे में, तो sound quality इसमें बहुत ही जबर्दस देखने को मिल जाता है, और इसमें बात करें travel and bass के बारे में, तो बहुत ही balance देखने को मिलता है, ना ही बहुत जादा ट्रेवल देखने को मिलता है एसा इसा पूर्डक्त होता है जिसमें कि हम लोगों को ट्रेवल बहुत जादा देखने को मिल जाता है जिसे कि बहुत ही अच्छा नौाइस कैंसलेशन होता है और इसमें ENC का सपोर्ट देखने को मिल ही जाता है इसमें ENC का सपोर्ट जो मिलता है उसके थूरू ये बहुत ही अच्छा noise cancellation करता है आपको calling में इसकी my quality बहुत ही जबरदस्ट परफॉर्म करता हुआ दिख जाएगा जब भी आप इसके थूरू बात करेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको calling experience देखने को इसमें मिल जाएगा क्योंकि मैं इसे try किया बहुत ही जबरदस्ट है तो चलिए हम लोग बात करते हैं से comfort की तो ये बहुत ही ज़ादा comfortable है देख सकते हैं कितने आसानी से मेरे कानों में fit हो जाता है और यहाँ पर देख सकते हैं इसमें कोई भी looseness ने मिलता है और नहीं मुझे ये irritate कर रहा है बहुत भी pleasure feeling यहाँ पर सकते हैं कोई भी irritation देखने को नहीं मिलेगा यहाँपे तो ये comfort and fit के मामला में एकदम awesome देखने को मिल जाता है, इसमें कोई भी problem नहीं मुझे मिली comfort से related, तो चलिए हम लोग बात करेते हैं इसके touch controls के बारे में, तो सबसे पहरे तो मैं इसे बाहर निकालेता हूँ और इसके बाद मैं आप लोग को बताता हूँ, तो ये हम लोग का simple सा earbud देखने को मिलता है, और यहां पे हम लोग touch controls के बारे में बात करेंगे, तो सभी लोग को basic सा touch control पता ही होता है, यानि कि one tap play, one tap pause, ये तो सभी लोग को पता होगा, double tap करेंगे तो ये next track, right पे करेंगे, अगर left पे करेंगे तो हम लोग को ये previous track पे आ जाएगा, तो ये ये तो basic सा controls था, अब हम लोग इसमें volume कैसे control करें, तो volume control करने के लिए हम लोग कुछ इस तरह से long press करना होगा, अपने left, right पे, right पे करेंगे तो volume increase होगा, left पे करेंगे तो volume decrease होगा, तो ये हम लोग को यहां पे volume control का option भी यहां पे मिलता है, और इसमें बहुत different features हैं, जो आ यहां पे हम लोग manual देख सकते हैं, तो manual पे हम लोग क्या mention किया गया, कैसी हम लोग इसे answer करेंगे call को, और कैसे hint करेंगे, कैसी हम लोग अपने Google Assistant को use करेंगे, तो यहां पे हम लोग सारी बाद है provide की गई है, अगर आप लोग इसे purchase कर रहे हैं, link description में मिल जा रहा है, वहां इसे controls के बारे में, तो आप समझ गए होगे, यहां पे controls, basic से सारे controls मिलते हैं, आप लोग को पता होगा, अल्यडी पता होगा सारे controls के बारे में, तो यह हो या थी सारे बात यह से control से related, तो चलिए अब लोग बात करते हैं, इसे conclusion के बात के तो यह बहुत ही जबदस्त product जबदस्त देखने को मिलती है, sound query तो awesome देखने को मिल जाता है, इसे connectivity भी बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है, और comfort के मावला में तो awesome देखने को मिल जाता है, तो overall बहुत ही जबदस्त यह product देखने को मिलता है, अगर आप इसे purchase करना चाहते हैं, तो link मैं फिर से बता ज आप विर केुट अभार के अउड़ घड़ाने कर झाहते इसे थो उबदस्तिटफर से जोजे ख nadzieję हैं, और बहुत है, पξ天क, अझा चाहते ही तो वी कल्सेजर वीर को मिलता है, यह वीर को मिलता हैं, उर भीको काहते हैं, समय müतार को, रिए मैं वीर को